आप देख रहे हैं आजाद सिपाही नमस्कार, आजाद सिपाही में आपका स्वागत है मैं हूँ रहुल सिख अर्देश में 59 गंतंत्रदिवस मनाया जा रहा है गंतंत्रदिवस भारत का एक राश्ट्र पर्व है जो प्रतिवर्ष 26 जन्वरी को मनाया जाता है का समिधान लागू किया गया था एक स्वतंत्र गंडराज बनने और देश में कानूल कराज स्थापित करने के लिए समिधान को 26 नौवंबर 1949 को भारतिय समिधान सभा द्वारा अपनाया गया था और 26 जन्वरी 1950 को इसे एक लोगतांत्रिक सरकार प्रणाली के साथ लागू किया गया था 26 जन्वरी को इसलिए चुना गया क्यूंकि 1930 में इसी दिन भारतिय राष्ट कॉंग्रेस ने भारत को पूर्ण स्वराज घोशित किया था यह भारत के तीन राष्ट अवकाशों में से एक है अन्यदो स्वतंत्रता दिवस और गांधी जैन्ती है इस बार की गंतंत्र दिवस परेड में महिला शक्ती देखने को मिली गंतंत्र दिवस पर राष्पत पर सैने ताकत का प्रदर्शन हुआ परेड में 23 जाकिया निकाली गए महिला जवानों की मोटरसाइकल कर्तब पर खूब तारिया बजी परेड में 20 साल बाद ITBP के जवा का प्रदर्शन किया गया समारों में 10 आशियान देशों के प्रमुख भी बतार महिमान पहुँचे परेड देखने के लिए 61 आदिवासी महिमानों को आमंत्रित किया गया था जोती निराला को मन्नो परांत मिला शोग चक्र पाच हेलिकॉप्टर का दस्ता ने राष्पती प्रामनाथ कोबिन्थ और 10 आशियान महिमानों को गेस्ट आप ओनर दिया सबसे आगे चल रहा हेलिकॉप्टर तिरंगा लेकर चल रहा था जबकि एक हेलिकॉप्टर पर आशियान जंडा था इसके अलावा तीन हेलिकॉप्टर पर तीनों सिनाव के जंडे थे राश्पत पर परेड के दोरान देश की मजबूत समाजिक और सांस्क्रितिक विविद्धिता को दिखाया गया परेड के दोरान देश की आर्थिक विकास को भी बकूबी पेश किया गया परेड में तेज जाकिया निकाली गई इनमें चौदर राजियों और वाकी केंद्र सरकार के परेड में सशेष्ट्र सीमा बल के दस्ते ने राश्ट्रपती को सलामी दी परेड में 20 साल बाद ITBP के जवानों ने शिर्कत की महिला दस्ते सीमा भावानी ने पहली बार राश्ट्रपत पर मोटरसाइकल कर्तब दिखाया यह दस्ता जैसे ही राश्ट्रपत पहुचा चारों तरफ तालियों के साथ उनका स्वागत किया गया सिमा भावानी के जवानों ने मोटरसाइकल पर कई तरह के कर्तब दिखाए महिला जवानों ने सधी प्रैक्टिस के जरिये राजपत पर शांदार नजारे को पेश किया गंतंत्र के परेड की इतिहास में पहली बार दस देशों के राश्ट्रय धक्ष देश के महमान बनकर शामिल हुए इस साल सभी आसियान देशों के मुखिया राजपत के परेड के गवाह बने Border Security Force की महिला कर्मी परेड के दोरां मोटरसाइकल एक्ट किया All India Radio की भी जाकी परेड का हिस्सा बनी इसमें प्रधानमंत्री नरेद्र मोदी के मन की बाग कारेकरमों को भी प्रदर्शित किया गया परेड में आयकर विभाग जाकी को भी शामिल किया गया नौसेना की जाकी में स्वदेशी एरक्राफ केरियर विक्रान का प्रदर्शन किया गया इसे 2020 में नेवी में शामिल करने का फैसला लिया गया है यही नहीं DRDO की ओर से निर्भे मिसाइल और अश्मनी रडार सिस्टम का भी प्रदर्शन हुआ केंडर सरकार की ओर से देश के विविन हिस्सों से गंतंद्र की परेड देखने के लिए 61 अधिवासी महमानों को भी आमंत्रित किया गया था राश्ट्रिपदी रामनात कोविन ने वायू सेना के शहीद गरूर कमांडो जोती प्रसाद निराला को मनो पराम को शांतिकाल का सर्वोक्ष विर्ता सम्मान अशोक चक्र से समानित किया निराला की पत्नी और मा ने राश्ट्रपदी के हाथो या पुरसकार ग्रहन किया निराला ने अकेले ही तीन आतंकियों को कश्मीर में धेर किया था गंतंत्र दिवस 2018 के अफसर पर जार्खण के मुख्यमंत्री रगवर्दास ने दुमका पुलिस लाइन मैदान में जंडा तोरंड किया गंतंत्र दिवस के मौके पर जारकंड के मुख्यमंत्री रगवर्दास ने राश्ट्र पिता महात्मा गांधी, पंडित जवाहला नहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, नेताजी सुबास्चनर बोस, बाबा साहब, डॉक्टर भीम राव अंबेटकर, मौलाना अब्द किया गया था, हमारा राज सैशव अवस्था से युवा अवस्था में प्रवेश कर चुका है, युवा जारकंड को सही दिशा में ले जाने एवं विकाश के पत पर अग्रसर करने हैं तू, हमारी सरकार कृत संकलित है, मुख्यमंत्री ने जारकंड की अस्मिता के लिए अ जाना भगत, निलामबर पितांबर जैसे महान विभुत्यों को अपनी स्रधा सुमन अपित की, मुख्यमंत्री ने कहा कि जारकंड का महौल बदल गया है, ब्रस्टचार के मुद्धे पर अब हमारा राज चर्चा का विशे नहीं बनता, बलकि अब मुमेटम जारकंड, डि आई गई कई योजनाओं पर प्रकाश डाला और उन्दत जारकंड की तस्वीर लोगों के सामने रगी, जारकंड की राजिपाल द्रौपदी मुर्मु ने शहीद इसमारक डीपा टोली बुटी मोड पर शहीदों को स्रधा सुमन अर्पित की, उन्होंने शहीद चौक इस् इतना ही देश-विदेश की तमाम बड़ी कबरों के लिए आप पढ़ते रहिए अपना लोग प्रियाद्यानिक अखबार आजाग सिपाही और इतजार करिए आजाग सिपाही कबर विशेश का राकेश सिंग के साथ